आतंकवाद को लेकर अक्सर पाकिस्तान की पीट थप थपाने वाले चीन को अब अपने नागरिकों की ही चिंता सताने लगी है यही वज़ा है कि इसलामाबाद में चीनी दूतावास ने पाक पर रहने वाले चीनी नागरिकों और संबंधित संगठनों को उन पर आतंकवादी हमले किये जाने की चेतावडी दी है इससे पहले चीन ने पाकिस्तान सरकार से अपने नागरिकों की मौझूदगी वाले स्थानों की सुरक्षा बढ़ाने के लिए कहा था पाकिस्तान इस्थित चीनी दूतावास ने अपनी वेबसाइट पर एक बयान में कहा कि ये समझा जा रहा है कि पाकिस्तान में रह रहे हैं चाइनीज वेक्तियों और संगठनों पर आतंकवादी सिल्सलेवार हमले कर सकते हैं उन्होंने अपने नागरिकों और संगटनों को सुरक्षा सतरक्ता बढ़ाने, आंत्रिक एतिहात को मस्बूत करने, बाहर कम जाने और भीड भारवाले स्थानों से दूर रहने को कहा है। चीनी नागरिकों को पाकिस्तान पुलिस और सीना के साथ सहीयो करने के अलावा कहा गया है कि आपात इस्थिती में दूतावास को अलर्ट करें, हाला कि हमले की आशंका खुले कर डिटेल नहीं दिया गया है। इस मुद्धे पर अभी पाकिस्तान की विदेश मंत्राले की प्रतिक्रिया नहीं मिली है। आगरिकों पर आतंग की हमले हो सकते हैं। आगरिकों आतंग की आप।